फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है और आज का फर्स्ट अपडेट है भारत की energy efficient services limited rural areas में टेन रुपीज पर LED bulb के रेट से लगभग 60 crore bulb बांटने की योजना बना रही है। ये योजना भी बिना किसी सब्सिडी या गवर्नमेंट हेल्प के करने की योजना है। EESL के इस कदम को मेक इन इंडिया को बढ़ावा देने वाला और भारत की क्लाइमेट चेंज स्ट्रैटेजी को आगे बढ़ाने वाला माना जा रहा है। इसे ग्राम उजाला स्कीम को भी बढ़ावा देने वाला माना जा रहा है। नेक्स्ट अपडेट है, शेयर मार्केट के डेटा के अनुसार IndusInd Bank द्वारा एवरेडी इंडस्ट्रीज के गिरवी शेयर्स के रूप में लगभग 8% हिस्सेदारी का एक्विजिशन करने के बाद Battery Manufacturer Company में Promoter group Khaitan फैमिली की हिस्सेदारी 10% से कम हो गई है। खैतान फैमिली के ओनरशिप वाला Williamson Magor group Eveready Industries का प्रमोटर है, जबकि बर्मन फैमिली 20% हिस्सेदारी के साथ सबसे बड़ा पब्लिक शेयर होल्डर है। रिसेंटली खैतान फैमिली ने इंडिकेशन दिया था कि वो जॉइंटली कंपनी का मैनेजमेंट करने के लिए तैयार हैं। नेक्स्ट अपडेट है, Public Sector की telecommunication company BSNL Andaman Nicobar Island में सोमवार यानी आज से अपने customers के लिए मैक्स data speed को 10 गुना बढ़ाकर 100 MBPS करेगी और 20 गुना ज्यादा डेटा download limit ऑफर करेगी। BSNL के अनुसार कई चैलेंजेस के बाद भी ये प्रोजेक्ट फिक्स डेडलाइन और कॉस्ट में किसी बढ़ोतरी के बिना पूरा हुआ। भारत में इस तरह के पहले प्रोजेक्ट के तहत BSNL ने ग्लोबल गाइडलाइंस के अनुसार समुद्र के अंदर ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाने का काम पूरा किया है। नेक्स्ट अपडेट है, Coronavirus महामारी के चलते सऊदी अरामको का प्रॉफिट ईयर 2020 के फर्स्ट हाफ में 50% घट गया है। कंपनी द्वारा जारी डेटा के अनुसार 2020 के फर्स्ट हाफ में उसका प्रॉफिट घटकर 3.2 अरब डॉलर रह गया, जो लास्ट ईयर सेम पीरियड में 46.9 बिलियन डॉलर था। कंपनी के अनुसार सेकेंड क्वार्टर में अरामको का प्रॉफिट 73% घटकर 6.6 बिलियन डॉलर रह गया, जो लास्ट ईयर सेम पीरियड में 24.7 बिलियन डॉलर था। नेक्स्ट अपडेट है, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के शेयर्स में जबरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। लास्ट वीक स्टॉक में 20% की बढ़त दर्ज की गई, जबकि 24 मार्च 2020 को इसके बावन हफ्तों के लो लेवल 214 रुपीस के कंपैरिजन में 147% से ज्यादा बढ़ोतरी हुई। कंपनी ने 4 अगस्त को अपना रिजल्ट अनाउंस किया था, जिसमें फिस्कल ईयर 2021 के फर्स्ट क्वार्टर में शानदार कमाई दर्ज की थी।
टाटा ग्रुप की एफएमसीजी कंपनी का profit year on year basis पर 83 परसेंट की शानदार बढ़त के साथ 346 करोड़ रुपीस रहा। इसी तरह ईयरली बेसिस पर कंपनी की कमाई में 13.44 परसेंट बढ़त देखने को मिली है और ये लास्ट ईयर के फर्स्ट क्वार्टर के 2173.91 करोड़ से बढ़कर 2392.36 करोड़ रुपीस रहा। डोमेस्टिक और फॉरेन ट्रेड में ग्रोथ की वजह से कंपनी की इनकम में उछाल आया है। नेक्स्ट अपडेट है प्रेजेंट डिफिकल्ट सिचुएशन में रिस्क कवर को जारी रखने के लिए Encouragement देने के लिए भारत की लीडिंग इंश्योरेंस कंपनी एलआईसी ने अपने पॉलिसी होल्डर्स को अपनी लैप्स हो गई पॉलिसीज को फिर से शुरू करने का मौका दिया है। कंपनी ने इसके लिए 10 अगस्त से 9 अक्टूबर के बीच एक स्पेशल रिवाइवल कैंपेन चलाने का फैसला लिया है, जिसके तहत कंपनी के customers अपनी लैप्स हुई इंडिविजुअल पॉलिसी फिर से शुरू कर सकेंगे। एलआईसी के इस अभियान से उन पॉलिसी होल्डर्स को फायदा होगा जो किसी खास मुश्किल परिस्थिति की वजह से पॉलिसी प्रीमियम देने में असफल रहे हैं और उनकी पॉलिसी लैप्स हो गई है। नेक्स्ट अपडेट है, Foreign Portfolio Investors ने अगस्त के फर्स्ट वीक में Indian Capital Markets में 8,327 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट किए हैं। भारत की बड़ी कंपनीज के उम्मीद से बेहतर क्वार्टर रिजल्ट्स के बीच एफपीआई ने अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाया है। डिपॉजिटरीज से मिले लेटेस्ट डेटा के अनुसार 3 से 6 अगस्त के दौरान फॉरेन इन्वेस्टर्स ने शेयर मार्केट में 7,842 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट किए, जबकि डेट मार्केट में उनका इन्वेस्टमेंट 485 करोड़ रुपीस रहा। इस तरह उनका नेट इन्वेस्टमेंट 8,327 करोड़ रुपीस तक पहुंच गया। नेक्स्ट अपडेट है travel company Cox and Kings के अगेंस्ट 1204 करोड़ रुपीस के कथित फ्रॉड के मामले में जांच शुरू की गई है। ये जांच दो बैंकों द्वारा दर्ज की गई कंप्लेंट पर की गई है। ये कंप्लेंट्स कोटक महिंद्रा बैंक और एक्सिस बैंक द्वारा दर्ज करवाई गई है। दोनों ही प्राइवेट बैंक्स ने मुंबई पुलिस की इकोनॉमिक क्राइम ब्रांच में अपनी कंप्लेंट्स दर्ज करवाई हैं। कोटक महिंद्रा बैंक के अनुसार वो साल 2012 से 24 जून 2019 तक इस ट्रैवल कंपनी को फाइनेंशियल सर्विसेज देता रहा और अब कॉक्स एंड किंग्स पर बैंक का 174.3 करोड़ रुपीस का बकाया है। इस कंपनी पर आरोप है कि इसने अपनी एफिलिएट कंपनी और ऑफशोर कंपनीज के लिए पैसे का हेरफेर किया है और बैंक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और जनरल इन्वेस्टर्स की मेहनत की कमाई का गबन कर लिया है। नेक्स्ट अपडेट है Chinese smartphone manufacturer company Vivo के आईपीएल 2020 से अलग होने के बाद बीसीसीआई को आईपीएल टाइटल स्पॉन्सर के तौर पर एक नई कंपनी के साथ डील करनी है। इसके लिए जल्द ऑक्शन होने वाला है।
इस बीच खबर आई है कि योग गुरु बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि आईपीएल 2020 की टाइटल स्पॉन्सरशिप के लिए बोली लगाने पर विचार कर रही है। आईपीएल का आयोजन इस साल यूएई में 19 सितंबर से 10 नवंबर के बीच होगा। आपको बता दें कि जियो और टाटा ग्रुप ने भी आईपीएल टाइटल स्पॉन्सरशिप के लिए इंटरेस्ट दिखाया है, क्योंकि लंबे टाइम के बाद कोई बड़ा इवेंट हो रहा है। पिछले छह महीने से एक भी इवेंट नहीं हुआ है, जिसके ज़रिए कंपनीज़ अपना प्रमोशन कर पाएँ। ऐसे में बड़ी कंपनीज़ के पास मौका है कि वो आईपीएल जैसी वर्ल्ड क्लास लीग के साथ पार्टनरशिप करें और अपने ब्रांड को ग्लोबल मार्केट में पहुंचाएँ। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ और वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.